यूक्रेन को शक, हमले तेज करेगा रूस क्रेमलिन पर ड्रोन हमले के आरोप लगाकर बोला रूस हिसाब बराबर करेंगे। एपी मॉस्कोः रूस ने रा्ट्र्ति व्लादिमीर पूतिन की हत्या की कोशिश का आरोप यूक्रेन पर लगाया और इसे आतंकी हमला बताया। रूस के सोशल मीडिया पर मॉस्को स्थित क्रेमलिन के ऊपर धुएं का गुबार दिखाते कई विडियो वायरल हैं, जिन्हें रूसी मीडिया ने भी प्रसारित किया है। हालांकि इन वीडियो और हमले में यूक्रेन के हाथ होने की स्वतंत्र तौर पर पुष्टि नहीं हो सकी। रूसी राष्ट्रपति पूतिन के दफ्तर क्रेमलिन ने कहा है कि हमारे पास यह अधिकार है कि अब इसका जवाब किस तरह दिया जाए। रूस को जब भी और जहां भी हमले का मौका मिलेगा वह हिसाब करेगा। बराबर रूस की इस धमकी पर यूक्रेन ने कहा कि इससे संकत मिलता है कि रस आन वाले रूस के यूक्ेत से लगते सीनाव्ी इलाके दिनों में बड़े हमले की तैयारी में है। यूक्रेन भड़काएगी। यूक्रेन ने क्रेमलिन पर कथित रूसी ट्रेन पर हमला। रूस के पश्चिमी ब्रिस्क क्षेत्र में सीमाव्ती इलाके में दो दिन में दूसरी बार मालगाड़ी बेपटरी हुई है। यह क्षेत्र रूस, बेलारूस और यूक्रेन की सीमा पर स्थित है। रूस का कहना है कि इन घटनाओं के पीछे यूक्रेन का हाथ है। यूक्रेनी सेना ने ब्रिस्क क्षेत्र में कई हमले किए हैं। कीमिया के तेल डिपो में लगी आग को भी रूस ने यूक्रेन का हमला बताया है। विक्ट्री परेड 9 को रूस में हर साल 9 मई को विक्ट्री डे परेड होती है। रूसी राष्ट्रपति के दफ्तर ने कहा कि ड्रोन हमलों से हम वरने वाले नहीं है, हम सुफ कर देना चाहते हैं कि लाह परेड अपने तय समय के मुताबिक ही होगी। कुछ दिन पहले रूस ने आशंका जताई थी कि पुतिन पर हाईटेक ड्रोन से हमला किया जा सकता है। ब्रस्क में दे दिन में दो ट्रेन बेटरी हुई हैं। रस ने इसका आरोप भी यकित पर मदा। जगह क्रेमलिन। यूक्रेन की राजधानी यूक्रेनी राष्ट्रपति जेलेंस्की ने नाटे मेंबर ने राप्ती वोल्दोमिर जेलेस्को के प्रवक्त हमले को रूस का ड्रामा करा दिया। उधर कोव से नौ सौ बासठ किलोमीटर दूर है और यकन फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी में कहा ने पुतिन पर हमले की कोशिश के बारे में अमेरिका ने भी इस हमले की सत्यता पर सीमा से ये 280 किलोमीटर दूर है। रूस की यह साल हमारी जीत के लिए निर्णायक कहा कि हमें ऐसी घटना की जानकारी नहीं सवाल उठाए और कहा कि क्रेमलिन का ने यूक्रेन पर ड्रोन हमलों के कई आरोप होगा। हम रूस पर जवाबी हमले तेज है। हमारा इस हमले से कोई लेना देना नहीं, हर बयान भड़काऊ नजर आता है, है। हम सिर्फ अपने देश की हिफाजत कर। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट ने कई गवर्नर ने दावा किया था कि यूक्रेनी ड्रोन बातचीत का मुद्दा है। जेलेंस्की ने इस रहे हैं दूसरों पर हमले का कोई इशारा। जानकारों के हवाले से कहा कि रूस के मॉस्को के दक्षिण पूर्व स्थित नजदीक के सहयोगी देश से जल्द और विमान मिलने नहीं है। ऐसी कार्रवाई उलटे रूस को और दावे की पुष्टि मुश्किल है। हमले वाली गांव में गिरा था लगाए हैं। इस साल के शुरू में मॉस्को के करेंगे। रूसी आक्रमण से बनात ही डिसानी की उम्मीद जताई है।